कांगडा चंबा लोगसभा संसिरी क्षेतर के तहट मैं भी चौकिधार कारेकर्म का आयोजन धरमशाला में किया गया जिसमें पूर मुख्य मंतरी एवं वर्तमान में संसद शांता कुमार ने बता और मुख्यती थी वहां शिर्कत की मंतरी एवं कांगडा लोगसभा क्षेतर से परतेशी किशन कपूर सर्वीन चौधरी तथा परदेश महामंतरिक किरपाल सिंग परमार भी इस मौके पर मौझूद रहे कारेकरम के बाद मीडिय के साथ बात चीत करते हुए शांता कुमार ने कहा कि ये कारेकरम पूरे देश भर में एतिहासिक रहा है उन्होंने कहा कि आज से पहले देश के किसी भी नेताने करोडों लोगों के साथ एक साथ बात नहीं की थी उन्होंने कॉंग्रिस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि उन्होंने कभी पहले कॉंग्रिस की ऐसी मिट्टी पिलित होते नहीं देखी थी उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी की पर्तियाशी चुनाव मेदान में कूद पड़े हैं और अभी तक कॉंग्रेस के पर्तियाशियों का पता नहीं है। उन्हें कहा कि कॉंग्रेस उनके सामने दम तोड़ती नजरा रही है। और अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है। शांता कुमार ने कहा कि नरेंदर मोदी का विकलप पूरे देश में रही है। ने जो किया उससे उनका दिल आहत हुआ है। शांतकमार ने कहा कि आयाराम गयाराम से कभी हर्याना बदनाम हुआ करता था और अब हिमाचल बदनाम हुआ है। उन्होंने कहा कि आज बहुत पुराने निता पुत्रमो में नहीं हैं पौत्रमो के अंदर हैं जो उन्होंने कि वो दुर्भागे पूर्ण हैं उन्होंने कहा कि वे समझते हैं कि मंडी की समझधा जनता इसका जबाब जरूर देगी उन्होंने कहा कि सुखराम ने उन्हें फोन किया था कि उनके जीवन की अंतिम इच्छा है कि वे अपने पोते को राजनिती में लाएं आप मेरी मदद ये तो उन्होंने कहा था कि वे मंडी आएंगे और उनके पोते को भाजपा का कारेकरता बनाएंगे लेकिन सिधे एमपी बनाना उनकी पार्टी में नहीं है उन्होंने कहा कि कांगरेस का दिवालिया निकल चुका है इस दिवालिया पन का क्या हो सकता है कि हिंदुस्तान की सबसे पुरानी पार्टी के पास उमीदवार ही नहीं है और उधार में उमीदवार मांगे जा रहे हैं या फिर चुराए जा रहे हैं यहां भी पूरे देश में एतिहासत का अभूत पूर्ण आज से पहले देश के किसी वेतारे एक सबै पूरे देश के कुरोडों लोगों के साथ माद नहीं की यह नई टेकनोलोजी का लावद उठाया गया है लेकिर यह विचार भारती जंदा पार्टी मुझे इतना कहरा है कि पूरे देश के अंदर जो भारती जंदा पार्टी के हंग पे गहर बज़िए तो एक बहुत बड़ी आंधी बद्धी जा रही है और कांग्रा लोग समाग्षेत्र हर दिश्टी से ही मार्चल में नहीं देश की और कैक्षेत्रों से बहुत आगे रहेगा यह जमाव हम लड़े है कुषिंट पूर्जी ने लड़े हम सब चौटीदार भी है अब सब कुषिंट पूर्जी है अब पिछला रिकार्ट ओड़े शांग्राज जी कांग्रेस के परदेश से जक्स पुल्दीफिंग राटोर ने आज शिमला में कहा है कि कांग्रा से पवन काजल का जिनाम जो है वो फाइनल हो गया है बस गोचनत की जाएगी पर साथ ही हमीर के लिए वो असमंजेस में है तो कांग्रा में पवन काजल को कैसे रखते हैं और मेर्पूर में अभी तक असमंजेस को लेकर देखिए मुझे याद रही है कि किसी जनौब कांग्रस की इतनी बुरी बिट्टी पलीज होई है अब उमीदबार तैके जड़ पड़े हैं उनक कि लड़ाई लड़ रही हैँ वारे सामने आज कोई तकर देने वाला नहीं है पूरे देश नहीं है पूरे देश में हमाचवें और. बहुत ज्यादा शानदादी तपका प्राफ रहा हुए। मंडी में कहा जा रहा है भाजपा के सामने है। मंडी की बात मत पूचिए मुझे बहुत हुए। मेरी सुख राम जी ने क्यों किया। मेरा दिल उससे आहत होता है। क्योंकि कभी कार्याना बदराम हुआ था आयाराम गयाराम। और वहां कोई श्री बजनलाजी थे जो पूरे विधायकों को लेकर चले गए थे तो ये कहा गया था कि बजनलाजी अपनी पूरी बजनमंडी लेकर चले गए। आयाराम गयाराम के काराम अरयाना बत्राम हुआ था और अब हमाचर बत्राम हुआ पिया एक बहुत पराने नेता पुत्रमो नहीं फौत््रमो के अंदर उनने जो किया है वह बहुत बर्बागे पूर्ण है और मैं समझता हूँ कि मंदी की बहादर लिता हूँ इसका जवाब देगी उनका दल बदल और उनके परिवार का जब पिछली बार हम जीतने वाले थे तो बेटे को हमारी पार्टी में भैई दिया मंत्री बना दिया आज उनको लगा मुझे उन्होंने टेलीफून किया था औ मैं अपने पोते को राजलीपी में लाना चाहता हूँ आप पर ही मदद करेंगा मैं आपके मदद करूंगा मैं मंदी आओंगा आपके पोते को भाच्वा में लाएंगे उसको यूआ वोर्चा कामकार करता बनाएंगे लेकर सीधे एमपी बनाना हमारी पार्टी का कांग्रोस के पाथ भूंदोस्तान की सबसे बड़ी पुरानी पार्टी उमीदवार नहीं उमीदवार बांगे जा रहे हैं उधार दिये जा रहे हैं चुराए जा रहे हैं तो ऐसी कांग्रोस तो मैं समता हूँ कि हमारे वकाबल पर ठिके भी ठिके गी भी नहीं